साथियों, राजस्थान के लोगों ने कॉंग्रेस के कुशासन से मुक्ति पाने का बिगुल फूंक दिया है पिछले पांच साल जिस तरह की सरकार कॉंग्रेस ने यहाँ पर चलाई है, वो जीरो नंबर पाने की हगदार है गहलोत सरकार ने राजस्थान के लोगों के यहाँ के युवाओं के पांच महत्वपुन वर्ष बर्बाद कर दिये और इसलिए राजस्थान के लोगों ने ठान लिया है, गहलोत सरकार को हटाएंगे, बीजेपी को वापस लाएंगे मैं साफ देख रहा हूँ, राजस्थान में अब परिवर्टन होके रहेगा राजस्थान के कोने कोने में जो परिवर्टन संकल पर यात्राएं भाजपाने निकाली है उन्हें बहुत जन समर्थन मिला है, ये साफ संकेथ है कि राजस्थान का मौसम बदल चुका है मैं राजस्थान के हर भाजपा कायर करताओं को और राजस्थान की जनता जनार्दन को इन सफल यात्राओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो आज मैं जैपूर ऐसे समय में आया हूँ जब देश का गवरव नए आसमान पर है आज पूरी दुनिया में भारत के सामर्थ की बहबाई हो रही है हमारा चंद्रयान वहां पहुँचा जहां दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच पाया जी ट्विंटी में भारत की सपलता से भारत के विरोधी देश भी हैरान है परेशान है भारत ने गणेश चतुर्थी के दिन अपनी नए संसत भवन से काम का शुरू किया है और नई इमारत में सबसे पहला काम भाजपा सरकार ने हमारी माताओ बेहनों बेटियों को ही समर्पित किया है अनेक दसकों से हमारी माताओ बेहने लोकसभा और विदान समा में 33 परसेंट आरक्षन की आस लगाए बैठी थी माताओ बेहनों की ये उमीद किसने पुरी की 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 कि आप मुझे बताईए किसने महिलाओं को अरक्षन दिलवाया महिलाओं को अरक्षन किसने दिलवाया आपका जवाब गलत है ये मैंने नहीं किया है ये तो आपके एक वोट की ताकत है जिसने करके दिखाया है आपके एक वोट ने मुझे चुना और मैंने आपकी सेवा की गरंटी दी आज आपकी ये गरंटी मैंने पूरी कर दी है मैं राजस्तान अनेकों बार आया हूँ मैं कह सकता हूँ अन्गिनत बार आया हूँ लेकिन इतनी बड़ी तादाद मैं माता ये बहने आकर के आशिरवाद दे ये अपने आप में मैं आप सम माताओं का इतने आशिरवाद देने के लिए रदय से बहुत पहुत आभार व्यक्त करता हूँ और मैं जब अंदर आ रहा था तब मैंने देखा जितने लोग अंदर है उससे जादा बहार है साथियों याद रखियेगा भूलियेगा मात याद रखियेगा मोदी याने गारंटी पुरा होने की गारंटी मेरे परिवार जिनों गरीब के पास स्वाबिमान होता है गरीब मेहनत करना जानता है मैं जिस गर से निकल कर यहां आया हूँ मेरे पास करने के लिए सिर्फ और सिरफ मैनत है सिर्फ मैनत है इसलिए मैं पूरे परिश्रम से आपकी सेवा में अपने देशवासियों की सेवा में पूरी तरह जुटा हुआ हूँ इसलिए मैं जो कहता हूँ वो करके दिखाता हूँ इसलिए मेरी गारंटी में दम होता है और ये मैं सिर्फ हवा में नहीं कह रहा हूँ बलकि भीते नव वर्ष का मेरा पूरा ट्रेक रेकॉर्ड यही है वहाँ मेरा आप सबसे प्रार्थना है अब पेंडोल में कहीं जगा नहीं है किरपा करके वहीं रुख जाईए आप जहां है वहीं रुखिए मैं आपके प्यार के लिए आपका बहुत-बहुत आभारी हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद आपका मेरे परिवार जनो आप याद कीजिए हमारी सरकार ने बन रैंक बन पेंशन लागू करने की गारंटी देश के पूर्वस सैनिकों को दी थी आप देख रहे हैं मोदी ने वो गारंटी पूरी कर दी अब तक सैनिकों को जो निवरत है बन रैंक बन पेंशन के सत्तर हजार करोड रुपिये मिल चुके हैं अब आप कलपना करिए कॉंग्रेस जब सरकार में थी तब उन्होंने पांसो करोड रुपिये की पोटली बना कर वो जूट बोलती थी को वो वन रैंक बन पेंशन लागू करेगी कहां पांसो करोड और कहां सत्तर हजार करोड यह भाजपा सरकार है जिसने सत्तर हजार करोड रुपिये दे कर बन रैंक बन पेंशन को लागू किया है साथियों जब नियत साफ होती है जब खुद पर भरोसा होता है तो गारंटी पूरी करना सरकार की पहचान बन जाती है हमने प्रस्टाचारियों के विरुद कड़ी कारवाई की गारंटी दी थी आज देश के ब्रस्टाचारियों पर कानुन का जो डंडा चल रहा है वो सब देख रहे हैं आप मुझे बताइए ब्रस्टाचारियों पर कदम उठाने चाहिए कि नहीं उठाने चाहिए कड़ी कारवाई करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए इस देश से ब्रस्टाचार को खतम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए साथ यो तीन तलाग के चलते मुस्लिम बहनों के साथ अन्याय कई पीडियों से हो रहा था उमीद की कोई कीरन नहीं दिखती थी लेकिन हर बहन के आशू पहुंच रहे की इच्चा सक्ति के कारण हम तीन तलाग के खिलाब कानून लाए इस कानून से लाखों बहनों को न्याय मिला है मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस की कभी नियत नहीं थी कि वो देश की महिलाओं को ससक्त करें जो कॉंग्रेसी आज महिला आरक्षन की बाते कर रहे हैं ये काम वो तीस साल पहले कर सकते थे जब जब मोका मिला तब कर सकते थे लेकिन सच्चा ये है कि कॉंग्रेसी कभी चाहते ही नहीं थे कि महिलाओं को 33 प्रतीशत आरक्षन मिले आज भी अगर ये नारी शक्ती बंदन अधिनियम के समर्थन में आए है तो मन से नहीं आए बलकि ये आप सभी बेहनों के दबाव के परणाम सीजी लाइन में आए है और इसलिए मेरी माता और बेहनों आपको याद रखना है मेरी हर बेहन बेटी को याद रखना है कॉंग्रेस और उसके गमंडिया साथी महिला आरक्षन के गूर विरोधी है नारी को ससक्त करने के इतने बड़े पैसले को भी वो बठकाने में लगे हैं जीनों ने यूपीए सरकार के दोरान ये बिल रोका था कॉंग्रेस के वही साथी उस पर अभी भी दबाव बना रहे हैं इसलिए राजस्तान की बेहनों को देश की बेहनों को बहुत सतर्क रहना है मेरे परिवार जनों राजस्तान तो गवरोवशाली तिहार्स और परंपराओं की भूमी है यहां के कण कण में गवरोव गाथाए हैं महराना प्रताप महराजा सुरजमल से लेकर राणा सांगा राणा कुम्भा तक बीर दुर्गाजास राठोर से लेकर गोविंद गुरु तक मिरा भाई पन्ना धाय राणी पद्मिनी से लेकर अमरता देवी काली भाई कनबा भाई तक एसे अनेक संतानों ने एक महान सनातन दरोहार हमारे लिए छोड़ी है लेकिन कॉंग्रेस और उसके गबंडिया गट के बंदन ने इस दरोवर के विरोत हलावोर शुरू कर दिया है इन्होंने गोचना की है कि यह सनातन को जड़ से मिटा देंगे हमारी पहचान को मिटा देंगे कुछ वोटों के लिए तुष्टी करण की पराकास्टा को राजस्तान का समाज अच्छे से समझ रहा है और मैं जानता हूँ राजस्तान चुनाओं में ही नहीं बलकि आने वाले हर चुनाओं में गमंडिया गटबंदन को इसका नुक्षान उठाना ही पड़ेगा वो जड़ों से उखड जाएंगे मेरे परिवार्जनों राजस्तान के हर छेत्र में कॉंग्रेस की सरकार के विरूत जना क्रोश बढ़ता जा रहा है यहां की कॉंग्रेस सरकार युवाओं को अवसर नहीं बलकि सिर्फ दोखा दे सकती है राजस्तान में जितनी बार पेपर लिख होते हैं वो हर बार पूरे राज्य को सरमिंदगी से भर देते हैं यहां की कॉंग्रेस सरकार पेपर लिख माफिया को सहुरक्षन देती है मैं आज राजस्तान के युवाओं को भरोसा देता हूं राजस्तान में बीजेपी सरकार बनने के बार इस पेपर लिख माफिया पर सक्त से सक्त कारवाई की जाएगी युवाओं के भविश्चे के खिलवार करने वाले किसी माफिया को बक्सा नहीं जाएगा साथियों आज देश के अलग-अलग राज्यों में आउद्योगी की विकास नई उंचाई पर है राजस्तान में भी निवेश बड़े यहां नए कारखाने लगे नई फैक्टरियां लगे यह बहुत जरूरी है लेकिन जहां कदम कदम पर करप्षन हो जहां लाल डायरी में काली करतूते हो हर कोई कट और कमिशन में बेस्त हो वहां कौन पैसा लगाना चाहेगा कौन पुझी निवेश करेगा जहां सरयाम गला काटने की गटनाए हो और सरकार मजबूर हो ऐसे वातावरण में निवेश कैसे हो सकता है यह साधारन अपराद नहीं है यह कौंग्रेस की बोट बेंक की तुष्टी करन की नीती का परणाब है जब कौंग्रेस सरकार आतंकियों पर कारवाई के बजाए उन पर महर्मान हो जब कौंग्रेस सरकार अपरादियों को खुली छूट दे रही हो तो फिर कानून का खौप कैसे रहेगा किस में होगा इसलिए आज राजस्तान की पस्तक कानून ववस्ता की बहुत बड़ी बुक्त भोगी हमारी माताए बेने बेटिया है जो सरकार बेनों बेटियों को सुरक्षा और सम्मान का जीवन तक नहीं दे सकती उस सरकार का जाना तय है मेरे परिवार जनों राजस्तान की भूमी बतन की मर्यादा रखने वाली भूमी है लेकिन कॉंग्रेस की आदब जूट बोलकर भूल जाने की है राजस्तान के किसानों को तो अच्छे से याद है कॉंग्रेस ने पांच साल पहले जो बचन दिया था वो कभी पूरा नहीं किया कॉंग्रेस ने किसानों से कई वादे किये थे उनका क्या हुआ इसका कोई साम नहीं है आज ओने पोने भाव पर किसानों को बाजरा बेचना पड़ रहा है किसानों को इस्तिती में ला दिया है एक मात्र जिम्मवार है कॉंग्रेस और गहलोत सरकार जिम्मवार है लेकिन मैं किसान भाइयो बेनों को कहुंगा कि अब चिंता की कोई बात नहीं है किसानों की चिंता करने वाली भाजबास सरकार जल्द ही आने वाली है साथियों बाजपा कदम कदम पर किसानों और पसुपालकों के साथ खड़ी है पीएम किसान सम्मान निती से हजारों करोड रुपिये राजस्तान के किसानों को मिल चुके है आप भी जानते हैं कि दुनिया में खाद की किमतें बहुत अधिक बढ़ गई है कई देशों में खाद की बोरी तीन हजार रुपिये तक मिल रही है लेकिन भारत में भाजपा सरकार वही खाद की बोरी सिरफ तीन सो रुपिये से भी कम किमत में उपलब्द करा रही है साथियों भाजपा सरकार ने अपने कारीगरों अपने शिल्पकारों हमारे विश्वकर्मा साथियों के लिए एक बहुत बड़ी योजना शुरू किया है कॉंग्रेस की सरकारों ने कभी इन साथियों की सूद नहीं ली लेकिन आज हमारे दरजी भाई बहन हमारे बाल काटने वाले भाई बहन जूता बनाने वाले भाई बहन हमारे कुमार भाई बहन, सुनार भाई बहन, लोहार भाई बहन, सुतार भाई बहन, मालाकार ऐसे अनेक काम से जुड़े साथ्यों के लिए हम विशेष योजना लेकर आए हैं इस विश्व कर्मा योजना के तहट इन साथियों को ट्रेनिंग और आधुलिक उपकरन सरकार देगी यही नहीं इन्हें लाखों रुपिये का कम ब्याजवाला रण भी मिलेगा यह योजना राजस्तान के लाखों विश्व कर्मा परिवारों का जीवन बहतर बनाने में मददगार सिद्ध होगी साथियों मोदी हवाई हवाई बाते नहीं करता क्योंकि मोदी के पाउं पूरी मजबूती से जमीन पर ही रहते हैं इसलिए बीते नव वर्षों में हमने सामान्य से सामान्य लोगों की छोटी छोटी कढ़िनाईयों को दूर करने का प्रयास किया एक तरफ हम स्वनी जी योजना से रेडी ठेले पट्री वालों को मदद दे रहे हैं वहीं दूसरी तरफ PLI स्कीम के माद्यम से दुनिया भर के उद्योगों को भारत आमंत्रित कर रहे हैं आज हम मुद्रा योजना से करोडों छोटे छोटे उद्यमियों महिला उद्यमियों दलीत पिछडे समाज के साथियों को सपोर्ट कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ खेती से जुड़े उद्योगों फूर्ड प्रोसेसिंग इंडेस्ट्रों के ओभी बड़ावा दे रहे हैं हमारा विकास सर्वस्परसी भी है हर बर को लाब हो रहा है गरीब कल्यान अन्य योजना से गरीब SC, ST, OBC सभी को लाब हुआ है साथियों हम वाइप्रेंट विलेज प्रोग्राम की चला रहे हैं राजस्तान इसका बड़ा लाबारती है राजस्तान के सिमावरती गवं में कॉंग्रेस ने सुविदाओं का निर्मान नहीं किया कॉंग्रेस वाले तो कहते थे कि सिमाओं पर इंफ्रासेक्टर नहीं बनना चाहिए क्योंकि इससे दुश्मन को अंदर आने का आसानी हो जाएगी कॉंग्रेस की इस नीती का हमें बहुत नुक्षान हुआ है लेकिन भाजपा सरकार आज सीमावरती गवं का विकास कर रही है हमारी सरकार वहाँ ऐसी सुविदाय बना रही है जिसे बॉर्डर के किनारे बसे गाउं का भी तेज विकास हो वहाँ टुरिजम के अउसर बढ़े साथियों बाजपा सरकार की प्रांत्विक्ता गरीबों का मद्यम्बर का स्वास्त भी है पिछले नव वर्षों में देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या लगबग दोगुनी हो चुकी है इसका अलाब राजस्तान को भी हुआ है बीते वर्षों में राजस्तान में अनेक नए मेडिकल कॉलेज खुले है केंद्र की भाजपा सरकार ने देश में डेड़ सो से अधिक नए नर्सिंग कॉलेज खुलने का भी निर्णे लिया है इसमें बहुत सारे कॉलेज राजस्तान के लिए भी स्षिक्रत हुए है मेरे प्यारे परिवार जैनों मुप्त राशन मुप्त इलाट मुप्त गैस कनेक्शन ये गरीब परिवारों को दलीत पिछडे आदिवासी परिवारों को गरीमा का जीवन देते हैं अगर हमने राजस्तान के लाखों गरीब परिवारों को पक्का गर दिया आए तो मद्दमबर के परिवारों को भी गर बनाने के लिए मदद की है देज़ बर में मिल्ल क्लास परिवारों को ब्याज सब्सिडी के रूप में करीब करीब साथ हजार करोर रूपिय की मदद दी गई है इस वरलाल के लिए से मैंने मद्दंबर के परिवारों के लिए एक और गोशना भी की है जो साथी शहरों में किराये पर रहते हैं भी अगर अपना घर बनाना चाहते हैं तो उन्हें कम ब्याज पर रन उप्लब्द कराये जाएगा आपको याद होगा साल दो हजार चेहुदा तक देश में कि दो लाक रुपय की इंकम पर टैक्स लग जाता था आज सात लाक रुपय तक की इंकम टैक्स फ्री कर दिया गया है इसका चीधा लाप हमारे मद्दंबर के परिवारों को हुआ है हर साल कम से कम 50,000 रुपे की बचत्तों इंकम टेक्स से हो रही है कॉंग्रेस की सरकार थी तो 3G नेटवर्क का फोन बिल भी भारी भरकम आता था आज तो 5G चलने लगा है तो तो मोबाइल फोन रखना ही असंबव था आज परिवार के करीब करीब हर सदस्त के पाथ फोन है ऐसे में 2014 की तुलना में हर परिवार को हर महिने हजारों रुपिय की बचत हो रही है मेरे परिवार जनो भाजपा, राज़तान को देश के एक प्रमुक, आउजोगी और व्यापारी केंद्र के रुप में विक्सित करने के लिए प्रतिबद्दा है बीते नव वर्सों में राज़तान में हर प्रकार के आदुनिक इंफ्रासेक्टर का विस्तार हुआ है आज राज़तान दिल्ली मुंबई इंडिस्ट्रियल कोरिडोर और डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का महत्वपुन हिविस्ता है इस काम को हम बहुत जल्द पूरा करने वाले हैं मेरे परिवार जनो ये भारत के लिए अवसरों का समय है ये राज़स्तान के लिए भी अवसरों का समय है अगर भारत की साग दुनिया में बढ़ रही है तो इसका लाब राज़स्तान को भी मिलता है राज़स्तान में ऐसी सरकार नहीं चाहिए जो इन अवसरों को गवा दे आने वाले कुछ सालों में ही भारत दुनिया में टॉप थ्री अर्थे बवस्ताव में होगा टॉप थ्री अर्थे बवस्ताव में होगा ये मोदी की गारंटी है लेकिन इसके लिए राजस्तान को भी देश के अगरनी राज्यों में लाना होगा ये तब ही होगा जब जैपूर में भी कमल खिलेगा जब राजस्तान में विकास का डबल इंजिन लगेगा इसलिए आपको भारी बहुमत से बाजपा की सरकार बनानी है मैं बाजपा के हर कारकता से कहूंगा कि हमारी पहचान और हमारी शान सिर्फ कमल का फूल है इसलिए बूत बूत पर कमल का फूल खिले इसके लिए हमें प्रयास करना है एक बार फिर इतनी बड़ी संख्या मैं यहां पधारने के लिए मैं रजए से आपका बहुत बहुत आभार वेक्त करता हूं दोनों हाथ उपर करके मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद